Hello everyone, today I will explain cryptography. Crypto cryptography क्या होती है? एक मेथड है जिससे हम डेटा को अपने सिक्योर कर सकें। Cryptography में क्या, कहाँ यूज़ करते हैं? जहाँ डेटा अपने को सिक्योर चैनल, अनसिक्योर चैनल पे डेटा को सेंड करना है और डेटा हमारा सिक्योर रहे, वहाँ पे हम cryptography का यूज़ करते हैं। Cryptography अभी लेटेस्ट ट्रेंड में बहुत ज़्यादा आ गई, लेकिन पुरानी, बहुत पुराना इसका मेथड है ये cryptography. और फर्स्ट इसमें क्या करते हैं cryptography के अंदर, एक डेटा सेंडर डेटा को सेंड करेगा। अगर नॉर्मल डेटा कनेक्टेड है ए और बी, ए एंड बी, और ये चैनल है, चैनल आपका अनसेफ है, तो यहाँ पे कोई भी आपका पैकेट जा रहा होगा तो बीच में से कोई भी आपके उस पैकेट को यूज़ कर सकता है और रीड कर सकता है। तो रीड करने का होगा, कुछ मान लो मिलिट्री के हैं या कुछ कॉन्फिडेंशियल डेटा जा रहा है, उसको अगर बीच में कोई हैक कर लेता है और उसको रीड कर लेता है तो वो थोड़ा, वो बहुत प्रॉब्लमेटिक हो जाता है। तो इस वजह से इस चीज़ को अनसिक्योर्ड चैनल पे जब भी किसी डेटा को भेजा जाए और उसकी सिक्योरिटी का ध्यान रखा जाए, तब हम cryptography का यूज़ करते हैं। Cryptography में क्या होता है, एक साइड जैसे इसमें सेंडर है, सेंडर ने क्या किया, डेटा सेंड किया, उसमें प्लेन टेक्स्ट है, जैसे उसमें जो भी लिखना था हेलो मैसेज या कुछ भी लिखना चाहे वो प्लेन टेक्स्ट में जाएगा। फिर यहाँ पे एक एनक्रिप्शन एल्गोरिथम हो गया। एल्गोरिथम के अंदर क्या होगा, एक की होगी जो उसको एल्गोरिथम के अंदर चेंज कर देगा। उसको रीड करने के लिए उस की की रिक्वायरमेंट होती है, की के अकॉर्डिंग हम उसको चेंज कर देंगे। जब प्लेन टेक्स्ट पे उसका एनक्रिप्शन एल्गोरिथम यूज़ कर लेंगे तो ये किसमें चेंज हो जाएगा, साइफर टेक्स्ट। अब प्लेन टेक्स्ट नहीं रहा, जैसे प्लेन टेक्स्ट है ए, तो अब ये हो गया ए डैश, साइफर टेक्स्ट बन गया। अब हम इसको नेटवर्क पे सेंड करेंगे तो कुछ भी हैकर्स या कुछ भी लोग होंगे जो उस पैकेट को लेना चाहेंगे, और वो पैकेट तो ले लेंगे, उसको देख भी लेंगे क्या पैकेट है, लेकिन पर वो ये नहीं पढ़ पाएँगे कि उस पैकेट के अंदर लिखा हुआ क्या है। तो हमें मेन तो यही है कि वो लिखा हुआ पढ़ नहीं सके, लॉस्ट हो जाएगा, वो चला लेंगे या उसको पढ़े नहीं कोई, तो उसके लिए साइफर टेक्स्ट भेज दिया। अब साइफर टेक्स्ट इधर जब सेंडर ने भेजा तो डिक्रिप्शन, यूज़र तो उधर रिसीवर है वो भी नहीं पढ़ पाएगा अगर साइफर टेक्स्ट को, तो, तो फर्स्ट क्या करना पड़ेगा, डिक्रिप्शन। पहले उसको नॉर्मल टेक्स्ट प्लेन टेक्स्ट में कन्वर्ट करना पड़ेगा। जब प्लेन टेक्स्ट में कन्वर्ट कर लेंगे तभी हम उसको रिसीवर के पास सेंड करेंगे और रिसीवर उसको रीड कर पाएगा, अदरवाइज रिसीवर भी उसको रीड नहीं कर सकता। अब यहाँ पे जो एक की है, तो यहाँ दोनों तरफ़ की होनी ज़रूरी है, तभी वो रीड कर पाएगा। तो यहाँ पे टू टाइप्स की होती है कि symmetric and asymmetric. Symmetric means जैसे यहाँ पे ए है सेंडर, इसने डेटा भेजा, एनक्रिप्शन हुआ, साइफर टेक्स्ट बना, नेटवर्क पे भेजा और इसको साइफर टेक्स्ट से इसको डिक्रिप्शन करके नॉर्मल टेक्स्ट बना लिया और रिसीवर को सेंड कर दिया। यहाँ पे एनक्रिप्शन में और डिक्रिप्शन में जहाँ दोनों जगह की यूज़ करी जाएगी, अगर वो सेम होती है, सेम की को यूज़ करते हैं या शेयर्ड सिक्योर्ड की को यूज़ करते हैं, तब हम बोलते हैं उसको सिमेट्रिक की। अदरवाइज़ अगर हम एनक्रिप्शन के लिए तो हम एक और की ले रहे हैं और डिक्रिप्शन के लिए दूसरी की ले रहे हैं, तो उसको बोलेंगे असिमेट्रिक की। अब ये है कि इनको कुछ ना कुछ एल्गोरिथम से ही हम लोगों की कीज़ बनाते हैं। बहुत सारे एल्गोरिथम से जिससे की बनेगी और उनसे हम डेटा को ट्रांसलेट कर सकते हैं या चेंज कर सकते हैं। मेनली ये साइबर साइबर सिक्योरिटी और नेट नेट में सेफ्टी के लिए, इन चीज़ों के लिए, कॉन्फिडेंशियलिटी के लिए, इन सब के लिए हमें इसकी cryptography के रिक्वायरमेंट है। इनको हम एनक्रिप्शन डिक्रिप्शन भी बोल देते हैं कि वो एनक्रिप्ट और डिक्रिप्ट कर रहे हैं। तो इन चीज़ों का हमें ध्यान रखना पड़ेगा। नेक्स्ट वीडियो में मैं बताऊंगी आपको कौन कौन से सिमेट्रिक अपने पास एल्गोरिथम है और कौन कौन से असिमेट्रिक एल्गोरिथम है और उसको मैथमेटिकली कैसे यूज़ कर सकते हैं। Thank you.